तो दोस्तों, आज के ज़माने में बिजली कौन इस्तेमाल नहीं करता। आज हर एक घर में बिजली है। दोस्तों, बिजली सिर्फ अपने घर में रखने से नहीं होता, बिजली का इस्तेमाल करने से नहीं होता। देखिए, बिजली जब आप इस्तेमाल कर रहे हो तो उसका आपको बिल भी पे करना होगा, ठीक है। तो बिल जो है पे करने के लिए आप लोग क्या करते हो, कहीं दूसरे जगह जाते हो और वहाँ पे सबसे पहले तो आप उसे चेक करने के लिए बोलते हो, ठीक है। तो जो है जो जिसके पास भी आप चेक करने के लिए जाते हो, जिस भी दुकानदार के पास, ठीक है, तो वो चेक कर लेता है और चेक करने के बाद आपको बता देता है कि आपका बिजली बिल इतना है। तो आप हमें बताइए कि इसका क्या गारंटी है कि उन्होंने जो कहा उतना ही बिजली बिल सही में आया हुआ है। जब तक आपको वो आप जो है आपके फ़ोन का स्क्रीन नहीं दिखा दे तब तक आप कैसे बोल देंगे कि हाँ इतना ही बिजली बिल सच में था, ठीक है। क्योंकि वो खुद देखेंगे और खुद ही आपको बिजली बिल बता देंगे, आपको नहीं दिखाएंगे कि देखिए आपका इतना बिजली बिल आया है। अगर दिखा देता है तो फिर ठीक है, अगर नहीं दिखाएगा तो ये जो है ये प्रॉब्लम है, इससे जो है आपको ठगा भी जा सकता है। अब कैसे हम आपको बता देते हैं। मान के चलिए कि आपने चेक करने के लिए कहा, उन्होंने चेक किया, आपका बिजली बिल 500 है, ठीक है, 500 है, लेकिन उन्होंने ज़्यादा करके कहा कि आपका बिजली बिल 1000 है। तो ऐसे में आपको 1000 देना होगा पे करने के लिए। तो पे करने के लिए जो आपने 1000 दिया तो 500 रुपया ही पे करेगा, ठीक है, आपका बिजली बिल पे हो जाएगा। और जो 500 रुपया उन्होंने ज़्यादा कहा वो 500 रुपया वो खुद रख लेगा। तो इससे उन्होंने आपको 500 रुपये का चूना लगा दिया, ठीक है। तो इसलिए आपको कभी भी ऐसा नहीं करना है। बिजली बिल पे करने से पहले आपको बिजली बिल को चेक करना है कि आपका कितना बिजली बिल है। अगर आप नहीं चेक कर पाते हो तो आप जो है अपने रिश्तेदारों से चेक करवा सकते हो। तो यही आज हम आपको बताएंगे कि जब भी आप बिजली बिल जो है पे करने के लिए जाते हो तो उससे पहले आप अपने बिजली बिल को चेक कर लो। तो कैसे चेक करना है आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि आखिर बिजली बिल आपको कैसे चेक करना है। और देखिए दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने mobile से जब चाहो तब आप बिजली बिल जो है चेक कर पाओगे। इसके लिए आपको कुछ किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ आपको जो है इंटरनेट कनेक्शन और एक कंज्यूमर आईडी यानी कि सीए नंबर की ज़रूरत होगी। और ये सीए नंबर आपको मिल जाएगा कहाँ पे, आपके बिजली बिल रिसिप्ट में, या फिर जब आपने कनेक्शन को जो है नया कनेक्शन लिया था तो उस समय आपको एक डॉक्यूमेंट मिला था, उसी उसी डॉक्यूमेंट में आपको खाता संख्या, सीए नंबर, कंज्यूमर आईडी, ये तीनों चीज़ें एक ही हैं, ठीक है।
ग्यारह अंक का नंबर होगा, उसको आपको डालना होगा। और ख़ास बात हम आपको बता दें कि आज हम बिहार बिजली बिल के बारे में बात कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ बिहार के लोग ही इस ट्रिक का इस्तेमाल करके बिजली बिल को चेक कर पाएगा। तो चलिए उसके लिए क्या करना है ये हम जान लेते हैं। तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा और एक ऐप डाउनलोड करना होगा और उस ऐप का नाम है बिहार बिजली बिल पे। ठीक है, इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है सिंपली से आपको। तो चलिए हम इस ऐप को डाउनलोड करते हैं। देखिए दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि जब भी आप बिजली बिल पे करते हो तो उससे पहले आप चेक कर लीजिए कि आपका कितना बिल है। अगर आप चेक नहीं करोगे, किसी दुकानदार से ही आप चेक कराओगे तो वहाँ पर आप ठगे भी जा सकते हो। ये कोई गारंटी नहीं कि जो है नहीं ठग सकता है, ठग सकता है। ठीक है, इसीलिए जो है आप खुद चेक कर पाओगे तो फिर दूसरों से आप चेक क्यों कराओगे? सिर्फ आप पेमेंट दोगे और पे करोगे बिजली बिल, और क्या। ठीक है, तो चलिए ये हमारा जो है बिहार बिजली बिल पे ऐप जो है हमारे मोबाइल में इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें यहाँ से परमिशन को अलो करना है। अलो करने के बाद कुछ भी लंबा प्रोसेस नहीं है यहाँ पर। देखिए सिंपली से आपको एक बार क्लिक करना है यहाँ पर इस रेड बटन पर। ठीक है, इस पर क्लिक करो और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो ग्यारह अंक का नंबर है, यानी कि सी ए नंबर, यानी कि कंज्यूमर आईडी, या फिर इसे जो है खाता संख्या भी बोला जाता है। ठीक है, तो उसको आपको यहाँ पर डालना होगा। जैसे कि हम यहाँ पर डाल देते हैं अपना सी ए नंबर। डालने के बाद अब आपको सिंपली से इस बटन पे क्लिक करना होगा। ठीक है, जैसे ही आप उस बटन पे क्लिक करते हैं तो किसके नाम से बिजली बिल है, किसके नाम से कनेक्शन जुड़ा हुआ है, और यहाँ पर आपको अमाउंट पेबल भी दिखेगा, यानी कि कितना बिजली बिल आपका यहाँ पर बकाया है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए नेम अनिल कुमार गणेश, यानी कि जो है हमने अभी जो चेक किया ये कनेक्शन अनिल कुमार गणेश के नाम से अवेलेबल है। इसके अलावा जो आपने सी ए नंबर डाला वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ पर आपको बिल मंथ भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा ड्यू डेट, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो अपने मोबाइल से। तो फिर आप दूसरे से क्यों चेक कराओगे? अब जैसे कि हमने यहाँ पर पेमेंट देख लिया कि सत्तावन रुपया हमारा बिल है, तो हम कहीं भी किसी भी दुकान में जाएंगे और हम कहेंगे कि आप हमारा जो है सत्तावन रुपया बिजली बिल पे कर दीजिए, या फिर आप यहाँ से भी चेक जो है अपने बिजली बिल को पे कर सकते हैं। बिजली बिल आप पेटीएम से पे कर सकते हैं। ठीक है, तो बिजली बिल पेटीएम से कैसे पे करना है इसके बारे में हम अलग से एक वीडियो बना देंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि आपको मिले हमारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले। Thank you.